अगर आप चाहते हैं कि ज़िंदगी में कभी भी बाल ना झड़े, बाल ऐसे ही मोटे घने मजबूत हो जाएं, तो आज के इस वीडियो में जो मैं आपको पैक बताने वाली हूँ, जो सीरम बताने वाली हूँ, उसे आपको अपने बालों में लगाना है। अभी से ही लगाने शुरू करेंगे तो आपके बालों में किसी तरह की परेशानियां आएंगी ही नहीं। बालों का झड़ना एकदम से ख़त्म हो जाएगा एंड फ्यूचर में भी कभी बाल नहीं झड़ेंगे। स्कैल्प पर अगर गिने चुने बाल बचे हैं, बिल्कुल टकलापन आते जा रहा है, गंजापन के शिकार बहुत ज़्यादा आप हो चुके हैं, तो भी इस रेमेडी को अगर आप यूज़ करते हैं तो बहुत जल्द नए नए छोटे छोटे बाल उगने स्टार्ट होंगे, जिस वजह से आपके स्कैल्प बिल्कुल बालों से ढक जाएगी, बहुत ही ज़्यादा घनापन आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसे कैसे बनाना है, कैसे यूज़ करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। बट उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं, पहली बार आप मेरे वीडियोस को देख रहे हैं, तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल में ऐसे ऐसे मैं वीडियोस आपके लिए लेकर आती हूँ जिसकी मदद से आप अपने बालों से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स को ठीक कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जो मैं आपको सीरम बताने वाली हूँ ये बहुत ही ज़्यादा कारगर होगा। इसे कैसे बनाना है इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी बर्तन में एक गिलास के करीब पानी ले लेना है एंड इस पर आपको एक मीडियम साइज का रेड ऑनियन ले लेना है, लाल प्याज लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। एंड अगर आपको प्याज सूटेबल नहीं होता है तो भी आप इस रेमेडी को इजीली यूज कर सकते हैं। स्पेशली ये उन्हीं लोगों के लिए रेमेडी बनाया जा रहा है जिन लोगों को प्याज सूटेबल नहीं होता है। हम यहाँ पर प्याज ऐड तो कर रहे हैं बट इससे किसी भी तरह के आपको साइड इफेक्ट्स नहीं होंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको इसे अच्छे से साफ करने के बाद छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। अब हमें दूसरा इंग्रेडिएंट चाहिए होगा लहसुन। लहसुन एंड प्याज में भरपूर मात्रा में सल्फर एंड फास्फोरस मौजूद होते हैं, जिस वजह से अगर हम इसे अपने बालों पर अप्लाई करते हैं स्पेशल रेमेडी बना करके, तो ये हमारे स्कैल्प पर नए नए छोटे छोटे बालों को उगाने का काम करेगा। स्पेशली ये हमारे गंजापन को ख़त्म करने का काम करता है एंड बालों को झड़ने से रोकता है। बट फ्रेंड्स, कभी भी आप लहसुन एंड प्याज को डायरेक्टली अपने स्कैल्प पर मत अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि ये जो है ना इतना ज़्यादा पोटेंट है, इतना ज़्यादा पावरफुल है कि अगर आप इसे डायरेक्टली अपने स्कैल्प पर अप्लाई कर देते हैं तो स्कैल्प को ये जलाने का क्षमता रखता है, बहुत ही ज़्यादा डैमेज करने का क्षमता रखता है। इसलिए आपको यहाँ पर जो मैं रेमेडी बता रही हूँ उसी तरीके से आपको अपने बालों पर यूज़ करना है। ऐसे यूज़ करने से अच्छा रिजल्ट मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा कारगर रिजल्ट मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब हमें अगला इंग्रेडिएंट चाहिए होगा अलसी। फ्लैक्सीड जो होता है ये हमारे बालों को स्मूथ बनाने के लिए, हमारे बालों को रिपेयर करने के लिए एंड हमारे बालों की जो जड़ें हैं उसे मजबूत बनाने के लिए सबसे ज़्यादा कारगर होता है। चाहे जितने भी ज़्यादा बाल झड़ रहे हैं, अगर आप अलसी का सेवन करना स्टार्ट कर देते हैं तो बालों का झड़ना बहुत कम हो जाएगा। इनफैक्ट बाल कभी झड़ेंगे ही नहीं। ये एक ऐसा इंग्रेडिएंट है कि सिर्फ खाने मात्र से ज़िंदगी में कभी बाल झड़ते ही नहीं हैं।
जी हाँ फ्रेंड्स, फ्लैक्सीड का सेवन करने मात्र से। तो हम अभी इस रेमेडी के बारे में बात करते हैं, तो इसी पर हम कंटिन्यू करते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हमें बिल्कुल अच्छे से उबालना है। फ्रेंड्स यहाँ पर हमने एक गिलास पानी लिया था ना, तो इसे हमें तब तक उबालना है जब तक कि 1/4 ग्लास ना बच जाए। ये एक ऐसा जेल फॉर्म में तैयार होगा कि अगर आप इसे अपने बालों पर अप्लाई कर लेते हैं तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, चाहे जितने भी ज़्यादा आपके बाल झड़ रहे हैं, बालों का झड़ना बहुत कम हो जाएगा एंड बाल बहुत तेज़ी से रिपेयर हो जाएंगे। कई बार ऐसा होता है कि हमारे बाल बीच बीच में से टूटने लगते हैं ना, तो वो टूटना बिल्कुल कम हो जाएगा एंड बालों की लंबाई बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। कई बार ऐसा भी प्रॉब्लम हो जाता है कि हमारे बालों के एंडिंग में दो मुँहे बालों का प्रॉब्लम हो जाता है, तो वो भी खत्म हो जाएगा एंड चौड़े मांग बिल्कुल पतले हो जाएंगे, नए नए छोटे छोटे बाल उग जाएंगे, डैंड्रफ का प्रॉब्लम भी खत्म हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये बिल्कुल जेल कंसिस्टेंसी में तैयार हो चुका है। अभी ये गर्म है इसलिए आपको नहीं पता चल रहा होगा कि ये जेल बना है या फिर सिर्फ पानी के जैसे ही है। हम बर्नर ऑफ कर देंगे, उसके बाद ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसका कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं बिल्कुल जेल जैसा ही बनकर तैयार हो गया है। इसे हमें मिक्सी के जार में डालना है एंड इसे बिल्कुल अच्छे से पीस लेना है। फ्रेंड्स यहाँ पर एक्स्ट्रा पानी ऐड करने का जरूरत नहीं है क्योंकि ये जेल फॉर्म में बना है तो ये थोड़ा सा लिक्विड ही हो ही जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, पीसने के बाद पीस करके इसे आप बिल्कुल अच्छे से छान लीजिए। ये जो लिक्विड मिलेगा फ्रेंड्स व्हाइट कलर में, यही लिक्विड हमें अपने बालों पर अप्लाई करना है। अगर आपको एक्स्ट्रा रिजल्ट चाहिए, बहुत ही इमीडिएटली आपको रिजल्ट चाहिए, तो यहाँ पर आप ओलिव ऑयल थोड़ा सा ऐड कर दीजिएगा या फिर पहले ही अपने बालों पर जैतून का तेल अप्लाई कर लीजिएगा। उसके बाद अगर आप इस सीरम को अपने बालों पर पूरे स्कैल्प पर पूरे लेंथ पर अप्लाई करते हैं तो यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत ही स्पीड से आपके बाल लंबे होंगे, नए बाल बहुत तेजी से बढ़ेंगे। इसके साथ साथ बालों का झड़ना बिल्कुल खत्म हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस रेमेडी को वीक में सिर्फ और सिर्फ एक ही दिन यूज करना है। ये इतना ज़्यादा कारगर है कि आपको सप्ताह में सिर्फ एक ही दिन यूज करना है। ठीक है फ्रेंड्स, I think मैंने सारा चीज़ आपको क्लियरली बता दिया है। इसे अप्लाई करने के बाद आपको कम से कम 45 मिनट के लिए छोड़ देना है, फिर हेयर वॉश कर लेना है, आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो फ्रेंड्स I think मैंने सारा चीज़ आपको क्लियरली बता दिया है, बट फिर भी कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का 100% आंसर करूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।